बहुत बड़ी खबर आ रही है। Rahul Gandhi और कांग्रेस के लिए ये बहुत बड़ा झटका है कि कांग्रेस किस तरीके से अपराधियों का साथ देती है, इसका बड़ा उदाहरण मिला है। Sanjiv Bhatt को उम्र कैद की सज़ा सुनाई दी है और ये सबसे बड़ी चौंकाने वाली खबर आ रही है कि Sanjiv Bhatt वही हैं जो Rahul Gandhi के साथ भी दिखे और उनकी पत्नी कांग्रेस के टिकट पे चुनाव लड़ी है। आपको बता दें 30 साल पुराना बहुचर्चित मामला है। गुजरात के पूर्व आईपीएस हैं और इनके लिए कोर्ट ने कड़ी सजा सुना दी है। आपको बता दें कि जामनगर में अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक के रूप में पदस्थ थे। पूर्व आईपीएस अधिकारी Sanjiv Bhatt को उम्र कैद की सजा जो सुनाई गई है 1990 में पुलिस कस्टडी में एक व्यक्ति की मौत के मामले सजा हुई है। आपको बता दें, इससे पहले भी 2011 में बिना अनुमति के ड्यूटी से नदारद होने पर इन पर बड़ी कार्रवाई की गई और आपको पता है कि ये किस तरीके से प्रधानमंत्री Narendra Modi के खिलाफ कांग्रेस के इशारों पर हमेशा ट्विटर पर और तमाम अभियान चलाते थे, तमाम ऐसी झूठे आरोप लगाते रहते थे, लेकिन आखिरकार कोर्ट ने इनको कड़ी सजा दे दी। अब देखते हैं कि Rahul Gandhi और कांग्रेस पार्टी क्या इस पे सफाई देती है। वहीं दूसरी तरफ आज संसद का राष्ट्रपति का अभिभाषण था और उसमें राष्ट्रपति जब भाषण दे रहे थे तो Rahul Gandhi अपने आप को Mobile में बिजी रखते हुए दिखाई दिए। और आपको पता है कि तमाम घटनाएं हुई जब पुलवामा के शहीदों को एयरपोर्ट पर श्रद्धांजलि दी जा रही थी, तब भी वो Mobile पे लगे हुए थे। अब ये दूसरी घटना है कि राष्ट्र के मुद्दों पर किस तरीके से वो कितने सीरियस हैं, ये बात दिखाता है कि Rahul Gandhi वहां पर अपने आप को Mobile में बिजी दिखाते हैं, क्योंकि राष्ट्रपति का जो अभिभाषण चल रहा था उस समय Rahul Gandhi का इस तरीके से Mobile में बिजी होना ये दिखाता है कि Rahul Gandhi अपनी हार से बिल्कुल नहीं नहीं संभल रहे हैं और नहीं सीख पा रहे हैं कि क्या उनकी हार के वजहों का कारण है। उसका कारण सबसे बड़े कांग्रेस का हार का कारण खुद Rahul Gandhi हैं, क्योंकि इस तरीके से जब पूरे देश की नज़र आप पे लगी हुई है, आपको देश के मुद्दों पर ध्यान देना चाहिए। क्या राष्ट्रपति बोल रहे हैं, क्या सरकार की बात है, फिर आप क्या वही फिर जब राष्ट्रपति के अभिभाषण पे Rahul Gandhi को बात पूछी जाती है तो वो कहते हैं कि मैं अपनी बात पे कायम हूँ, राफेल में चोरी हुई है। तो आप समझ सकते हैं कि राफेल को लेकर किस तरीके से घोटाले को साबित करने में Rahul Gandhi लगे हुए थे। राफेल के मुद्दे पर जो ये चुनाव कराने की कोशिश हुई, लेकिन चौकीदार चोर का नारा देने वाले Rahul Gandhi की बुरी हार हुई, खुद अपनी सीट भी हार गई अमेठी से। लेकिन अब भी उनको ये पता नहीं लग रहा है कि उनको ये समझ में नहीं आ रहा है कि उनकी हार का कारण जो थे उन्हीं को अभी भी दोहराते जा रहे हैं। तो वो लगता है कि ऐसा लगता है कि 2024 के चुनाव में भी बीजेपी को जिताने के लिए पूर्ण प्रयास कर रहे हैं। तो Rahul Gandhi कहीं पर भी इस तरीके की सीरियस नहीं दिखाई दे रहे हैं, चाहे वो संसद भवन हो या तो राफेल का फिर से मुद्दा उठाना, उस वही बात करना जिस चीज़ से वो ठोकर खा चुके हैं, जिससे वो हार चुके हैं। तो अब समझ में नहीं आता कि Rahul Gandhi या कांग्रेस पार्टी किस तरीके से आगे बढ़ेगी। क्या इसी तरीके से Rahul Gandhi का जो रवैया है, क्या इस रवैये से वो फिर चुनाव जीतना चाहती है? अगर ऐसा है तो कांग्रेस के लिए बहुत बुरे दिन आने वाले हैं, क्योंकि इस तरीके की राजनीति आने वाले दिनों में बड़े-बड़े राज्यों में विधानसभा चुनाव हैं। अगर ऐसा कुछ हो ही Rahul Gandhi के कैरेक्टर में दिखता है तो कांग्रेस पार्टी के लिए बड़ी मुश्किल हो जाएगी, क्योंकि एक तरफ जहां उनकी तस्वीर वही फ़ोन पे लगे हुए की है, वो इतने सीनियर हो चुके हैं, 50 के उम्र के पार करने वाले हैं, लेकिन अब भी वो जिस तरीके से Mobile में अपने आप को गेम खेल रहे हैं या कोई और खोल रहे हैं, इस पर प्रधानमंत्री Narendra Modi ने भी एक बार कटाक्ष किया था। अब पूरा भारत देख रहा है कि किस तरीके से वो संभल नहीं रहे हैं या वो सीख नहीं रहे हैं अपनी हार से। कब इस चीज़ को लेकर Rahul Gandhi सीख पाएंगे, ये तो बड़ी मुश्किल है। और वहीं जो Sanjiv Bhatt की बात है, जो Sanjiv Bhatt को बड़ा झटका लगा है, वो आपको बता दें कि ये 30 साल का जो मामला था उसमें Sanjiv Bhatt को कड़ी सज़ा सुनाई गई है। पिछले हफ्ते सुप्रीम कोर्ट ने जमानत देने से इनको इनकार कर दिया था। Sanjiv Bhatt चाहते थे कि इस मामले में 11 अतिरिक्त गवाहों की पूछताछ हो। आपको बताते हैं कि 1990 में भारत बंद के दौरान जो हिंसा हुई थी, Sanjiv Bhatt यहाँ के एसएसपी थे और हिंसा को लेकर पुलिस ने 100 लोगों को गिरफ्तार किया था। इसमें प्रभुदास माधव जी की अस्पताल में मौत हो गई थी। प्रभुदास के भाई अमरूक वैष्णवी ने Sanjiv Bhatt के खिलाफ मुकदमा किया था और उन्होंने हिरासत में प्रताड़ना के आरोप लगाए थे और इसमें वो दोषी करार दिए गए हैं। 2015 में इनको गुजरात सरकार ने निलंबित IPS अधिकारी को बर्खास्त किया था। तो आप लगा सकते हैं कि किस तरीके से ये प्रधानमंत्री Narendra Modi के खिलाफ इन्होंने एक षड्यंत्र तमाम दिनों से लगातार ये करते रहे और तमाम झूठे बातों को लेकर वो सोशल मीडिया पर पोस्ट करते रहे और वो कांग्रेस के Rahul Gandhi के सोशल मीडिया की टीम से भी जुड़े थे। तमाम ऐसी जगहों पर भी देखा गया कि Rahul Gandhi और वो साथ फोटो उनकी नज़र आई और उनकी पत्नी चुनाव लड़ रही थी क्योंकि Sanjiv Bhatt के खिलाफ मुकदमा था, इस वजह से वो चुनाव नहीं लड़ पाए। लेकिन रा, आज Rahul Gandhi को जवाब मिल गया कि किस तरीके के वो लोगों को सहारा के साथ प्रधानमंत्री Modi को हटाना चाहते थे। ऐसे लोग जो किसी मामले में अभियुक्त हैं, अब वो दोषी करार जो चुके हैं। तो अब कांग्रेस पार्टी से सवाल बनता है कि क्यों उन्होंने आईपीएस Sanjiv Bhatt को, बर्खास्त आईपीएस Sanjiv Bhatt को इस मामले को तूल दिया था, क्यों उनको तवज्जो दी, क्यों उनका साथ लिया? क्या ऐसे अपराधियों का साथ लेना कांग्रेस पार्टी के लिए सही है? और ये बहुत बड़ी घटना है, तो आप समझ सकते हैं कि कांग्रेस पार्टी के लिए ये बहुत बड़ा झटका है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी के बहुत बड़े सपोर्टर थे वो। कांग्रेस पार्टी के लिए हमेशा वो अभियान चलाते थे। चुनाव से पहले तमाम जितने साल प्रधानमंत्री Narendra Modi की गवर्नमेंट थी, सेंटर हो या स्टेट में, तमाम तमाम एक से एक झूठे आरोपों को लेकर वो हमेशा कुछ न कुछ नए विवाद खड़े करते रहते थे। प्रधानमंत्री Narendra Modi के खिलाफ हमेशा कुछ न कुछ बोलते रहते थे। तो इस डिसीजन को लेकर बहुत सारे लोग बोलेंगे कि कोर्ट बिक गई है, ये वो गया है, क्योंकि बहुत सारे लोग दिख रहे हैं कि उनको सच्चाई का मसीहा मानते हैं Sanjiv Bhatt को। लेकिन Sanjiv Bhatt अब कोर्ट ने वो सज़ा दे दी, लेकिन ऐसे लोगों को कोर्ट पे भी भरोसा नहीं होगा, क्योंकि Sanjiv Bhatt अपने जो उन्होंने एक ऐसा अपराध किया था कि एक निर्दोष व्यक्ति को हिरासत में मार दिया और उसके जो दोषी हैं उनको सज़ा मिल चुकी है, उम्र कैद मिल चुकी है। तो देखते हैं आगे Sanjiv Bhatt को लेकर कांग्रेस पार्टी क्या कहती है, क्या Sanjiv Bhatt की पत्नी कांग्रेस में बनी रहती है, ये कांग्रेस से भी सवाल पूछना चाहिए और Rahul Gandhi से भी सवाल पूछना चाहिए। लेकिन Rahul Gandhi किसी सवाल का जवाब नहीं दे सकते हैं, क्योंकि वो कभी अपने फ़ोन पे बिजी रहते हैं। किस तरीके से वो Parliament में राष्ट्रपति के भाषण के समय अपने को इस तरीके से वहाँ पर बिजी रहते हैं, लेकिन जब उनको सवाल पूछा जाता तो उनको तो पता ही नहीं रहता है क्या चीज़ें हैं, वो सिर्फ वही बात करते हैं राफेल राफेल। तो जो चुनावों को लेकर लोग बोलते हैं कि Rahul Gandhi को राफेल का जो एक चीज़ें तोते की तरह रटा दी है, कोई भी मुद्दा हो, कब भी मुद्दा हो, अब तक वो राफेल राफेल ही बात कर रहे हैं, चाहे चुनाव हार भी चुके हैं उसके बाद भी राफेल कर रहे हैं। तो ऐसे मुद्दों को वो पता नहीं कहाँ ले जाना चाहते हैं, कहाँ उनकी पार्टी का भविष्य है, ये तो Rahul Gandhi देख सकते हैं। लेकिन ये बात निश्चित है कि Rahul Gandhi को ये जो वीडियो आया है संसद भवन से, जिस तरीके से वो वीडियो गेम खेल रहे हैं अपने मोबाइल में, तो क्या कांग्रेस पार्टी का गेम भी ख़त्म हो चुका है जो वीडियो गेम की तरह वो अब कांग्रेस को खेलते जा रहे हैं। अब अमेठी से भी उनका पत्ता साफ हो गया है। तो देख सकते हैं कि किस तरीके से न तो उनको लीडर ऑफ अपोजिशन मिला। आपको बताते हैं कि किस तरीके से Rahul Gandhi ने चुनाव से पहले कहा था कि हम साउथ India को एक मैसेज देना चाहते हैं, उन्होंने बांटने की कोशिश की, वहाँ वायनाड में चुनाव लड़ा और उस समय कहा था कि मैं वायनाड से इसलिए लड़ रहा हूँ कि मैं इनको एक मैसेज देना चाहता हूँ। लेकिन जब लीडर ऑफ अपोजिशन की बात आई तो उन्होंने पश्चिम बंगाल के चौधरी जी को अपना पार्टी का प्रमुख बना दिया। वैसे तो पब्लिक ने उनको इतनी सीटें नहीं दी कि वो लीडर ऑफ अपोजिशन बने और इस तरीके से कांग्रेस पार्टी के बुरे दिन लगातार आते जा रहे हैं। तो किस तरीके का जो Rahul Gandhi का बिहेव है वो दिन प्रतिदिन वैसा ही बनता जा रहा है जैसे वो पहले थे। लेकिन लोग जो सोच रहे थे या कांग्रेस पार्टी वाले सोच रहे थे वो हार से कुछ सबक लेंगे, लेकिन ऐसा कहीं नहीं लगता है। कहीं भी उनकी बातों से ये बात नहीं झलकती कि वो कुछ सीरियस हैं या तो उनको हार का कोई गम है। वो अपने ही मोबाइल में बिजी हैं। देखिए आग, आगे बड़ी खबरों के साथ हमारे साथ बने रहिए। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।